Welcome back friends, friends इस वीडियो के अंदर मैं आज आज आपको नेवी ग्रूप C के अंदर जो विकेंसी आई है उसकी मैं पूरी डिटेल बताऊँगा आप सोच रहे होंगे कि राम सर नोटिफेकिशन तो दो दिन पहले आगया आपने दो दिन आप बात क्यों अता रहे हैं देखे इसके पीछे रीजन यह रहा कि मैं पूरी डिटेल इसके लिए लेके आया हूँ क्या आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं क्या आप इसके एलिजिवल है जो भी एलिजिवल क्राइटेरिया होता है क्या आप उसको मैच करते हैं यह आपके लिए विकेंसी है कि आपको इसमें फॉर्म फिल करना चाहिए यह सारी बाते में इस वीडियो की माध्यम शाज आपको बताऊंगा क्या हैं क्या है क्या क्या requiremen होने वाली और यहां तक मैंने नीवी हैटक़र्टर से कुछ बात किया था तो उसका और रिकॉर्ड है के बाद आपको दिया है तो पूरी डिटेल है क्या पहले मैं आपको इसमें नोटीफेक्शन में बता दिता हूं जो में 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 बाते हैं वो बता-देता कर यहां पर वह कहा गया है कि गुरुप C के लिए नवी गुरूप सी के लिए यह नॉन गैजट यानि कि मैं कह सकता हूं कि जैसे आपने देखा होगा एयर फोर्स ने सिवीलियन का होता है आप अगर और ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो मैंने गुरूप इसके डिस्कृप्शन लिंक दे रखा एक एयर फोर्स में जो सिवीलियन प बता दूँगा यदि आप फिर भी संतुष्ट नहीं होते हैं तो डिस्कृप्शन में लिंक के दे रखा है उस वीडियो को जब आप देख लेंगे तो आपके सारे डाउट जो गुरूप सी के जितने भी फोर्म निकलते हैं चाहें वो आपका आर्मी हो नेवी हो या फ्री विस देख सकते हैं यह सारे हैं पर पोस्ट रहेगा और कॉन सा पोस्ट आपके लिए ढ़ते हैं तो बाद में बता दूँगा आप सकते हैं या फिर नहीं इसके साथ ही साथ बरने की possibility है तो आप किस line को चुनना क्योंकि exam कैसा होता है इसका वो भी बता दिता हूं यहां पर हम बात कर लेते हैं देखिए यहां पर भी सेम बातें और भी जो पचीज है या फिर तीज है वो डिपैंड करता है पोस्ट के उपर कि उसमें पचीज है हाई एस्ट या फिर थर्टी है और आप अगर सेस्ट और जम्स का सर्टीफिकेट है आपका सेंटरल का तो उसमें आपको र्ल्यक्सिशन दिया जाता है अच्छा देखो यहां पर और पूरी डिटेल आपको बता दीता हूं इसमें जो जो मेन है वह मैं पूरी जानकरी दूँगा इसके साथ देखो AIDS Relation की बात करते हैं तो जो हमारे SC, ST के जो हमारे दोस्त हैं उनको 5 साल का और OBC को 3 साल का याद रखना ये Central का Certificate होगा आपके पास तबी आप इसमें OBC Candidate को Elisability मिलेगी Otherwise उन्हें बापिस वहां से आना पड़ेगा इसके साथ और देखें मैं बताता हूँ दिए कि Mode of Selection मैं ऐसे पढ़ने रहा मैं वैसे बता देता हूँ होता क्या है इसमें सबसे पहले आपको एक फॉर्म फिल करना होता है इसके बाद आपको Admit Card Issue किया जाता है एक्जाम देने जाते हैं जिस पोस्ट के लिए आपने आविदन किया होगा उस पोस्ट से भी Related वहां पर Question आपको देखने को मिलेंगे Question paper आपका 100 नमबर का हो सकता है देट 100 नमबर का यह vary करता है Depend करता है आपका post क्या है उस post के according यह depend करता है हाँ यदि आप MTS Department के अंदर यदि form फिल करते हैं तो इसके अंदर आपको English यानि 50 नमबर का Especially English आता है जो इसमें Slavers और Notification में दे रखा है ना जो नमबर दे रखे हैं हर सब्जेक्ट में कितने कितने आएंगे वो vary करते रहते हैं अच्छा इसके साथ में और बता देता हूँ आपको Scheme of Written Exam यहाँ पर देगो यह paper दे रखा है यानि जो General Intelligence का आएगा 30 का English आएगा 10 नमर का Numerical Aptitude 20 नमर और Awareness का आएगा 40 नमर बास समझे वारा है तो इस चीज को आप मेंसा अध्यार रखना है 100 नमर का Question Paper है और देखो Slavish of Examination यहाँ पर आपको दे रखा है कि English के अंदर आपको क्या पढ़ना है English के अंदर बिल्कुल चिंता मत करना यहाँ तक मैं बता देता हूँ आपको यहाँ पर English Language का एक पैसेज मिलता है Vocab Grammar में पढ़ाई रहा हूँ स्रणम्स, अंट्रणम्स, और इट्स करेक्ट यूजज़ यह सारी चीज़े मैं आपको प्रॉपरली तरीके से बताते रहता हूँ तो यदि आप इसका पेपर देने जाये हैं तो English की बिल्लकुल चिंता मत करना क्योंकि जो मैंने पढ़ाया है वो इस एक्जाम के लिए क्रेक करने के लिए सफीशन्ट है सफीशन्ट नहीं मतलब वो तो कुछ ज़्यादा है यह एक्जाम कुछ लेवल का नहीं होता है इसके साथ देखो यहाँ पर सारस लेवल का डिटेल दे रखा है और बोल रखा है कि जो डेट ओफ एक्जामनेशन है वो फॉर्म फिल करने के बाद आपको एनाउंस कर दी जाएगी होता क्या है जब आप एक्जामनेशन टेस्ट दे लेते हैं तो इसके बाद कुछ दिनों के बाद इसका कट ओफ जारी होता है आपका यह दिए उसमें नाम आया है तो इसके बाद आपको इस किल टेस्ट यानि को से बोलते हैं प्रेक्टिकल टेस्ट के अंदर क्या होता है देखे उसके अंदर वो डिपांट करता है आप जिस डिपार्टमेंट में आपने फॉर्म बताह आए वहाहं पर वह ट्रेड टेस्ट लेते हैं तो ट्रेड ऐसा नहीं है कि वहाँ पर आपको सफाई कर्म चारी के तौर पर आपको जाना है अगर आप सोच रहे हैं कि अगर MTS में फॉर्म भरा है तो आप MTS का आपको सफाई के लिए नगाएजा सकता है है ना water carrier की लगाए सकता है paid pod में पानी के लिए मतलब MTS एक ऐसा department होता है जिसमें हर काम को आपको अन्मती दी जाती है कि ये काम आप कर सकते हैं तो ये मैं सोचना कि MTS killer के लिए होता है इसके बाद देखें मैं और बाता हूँ हाँ जब आपका paper हो जाता है दिन आपका skill test होगा उसी दिन वो document भी verification कर सकते है जब आपके document verification हो जाता है तो इसके बाद कुछ दिनों के बाद वो आपके घर पर एक joining letter बेजते हैं याद रखना जिस candidate के घर पर joining letter आ जाए समझ लेना उसका selection हो गया है जब joining letter आ जाता है उसके बाद इसमें medical होता है तो ये depend करता है कि वहाँ पर कैसी प्रिकरिया है एरफोर्स में maximum यही होता है कि civilian के अंदर पहले वो you know पहले joining letter देते हैं इसके बाद वो medical करा लेते हैं तो medical आप किसी भी district hospital से करवा सकते हैं वो माना जाता है अचा इसके साथ देखें और मैं आपको क्या बता हूँ और तो इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं बाकि पूरी detail मैंने यहाँ पर बता रखी है हाँ और इसमें कुछ भी नहीं है ऐसा ठीक है तो इस चीज का याद रखना हाँ अब मैं आपको बता देता हूँ कि मेरा navy headquarter से जो बात हुआ उसमें कौन-कौन सी बात हैं सामने निकल के आई अब देखिए मेरी जो बात थी उसका main मैं आपको सार बता देता हूँ फिर आप खुद सुन लिएगा सार ये रहा कि जब मैंने वहाँ पर बात किया और पूछा कि क्या सर हर student इसमें form fill कर सकता है तो उनका जबाब था नहीं fill कर सकता जिस student के पास skill test का यानि कि जो भी post आप apply कर रहे है यादि उस post का certificate है एक साल का दो साल का experience है तो वही इसमें form fill करे ये बात आपको ध्यान रखनी है यानि आप MTS के लिए लसकर के लिए housekeeping department किसी भी department पर यदि आप form fill करते हैं तो उसका certificate आपके पास होना चाहिए अब ये depend नहीं करता कि मैंने फिर ये भी पूचा कि सर क्या navy में जो navy, army, air force में जो बंदे काम करते हैं क्या वो ही इसका form fill करें मैंने एक वीडियो देखा था उसमें एक जो YouTube हमारे सर थे वो बता रहे थे कि ये form fill बिल्कुल भी मत करना और 10th वाले नहीं कर सकते देखे 10th वाले नहीं कर सकते ये सही बात है लेकिन ये पूट रूप से सही बात नहीं है यदि 10th वालों के पास यदि certificate है ऐसा जरूद नहीं है वो certificate आपके academy का हो सकता है जिस post के लिए आप नहीं है उस post से related certificate होना चाहिए ठीक है न जो certificate आप बनवा सकते हैं और लेकिन वहाँ पर experience भी देखा जाता है ठीक है तो एक बात और मैं आपको बता देता हूँ जो candidate ये सोचते हैं कि इसके अंदर क्या होता है maximum आपने देखा होगा कि बहुत सारी बातें सुनने को मिलती है खेर हमें उनसे मतलब नहीं लेकिन मैं आपको inform कर देता हूँ बोलते ना कि पैसे देदीजिए सिबीलियन में उसका ही नमबर आएगा दोस्त देखो ये मुझे जैसा लगता है ऐसा नहीं है ना अगर होगा तो देखो यार पांच अंगली एक जैसी नहीं ना कुछ भी कहीं पर हो सकता है तो वो matter अलग करता है लेकर हाँ यदि आपके नमबर बहुत अच्छे है नमबर सबसे जादा है तो priority आपको दी जाएगी वो डेपेंड करता है वहां के officer के उपर ठीक है ना तो maximum cases में क्या होता है कि जो बंदे पड़े लिखी होते हैं इनका exam बहुत अच्छा जाता है अपने बिवाग में जिस post के लिए आविदन क्या उस post के अंदर ये दी वो बहुत अच्छा नमबर यानि सबसे first नमबर पर आया तो उसकी possibility बनती नहीं उसकी नौकरी लगती है मेरे वाई तो आप दियान रखना है examination बहुत अच्छी तरह से करके आना क्या बात चीत हुई आपको क्या-क्या दियान रखना है वो सारे डीडिलाब सुन लीजिए चाता हूं जो अभी नेभी ग्रुप C के अंदर जो वेकेंसी आई है क्या जो स्टुएंट ने अभी टैंट कर रखा है क्या वो इस वां भरेंगे या फिर जिनके पास experience है और इसमें काम कर चुए वो ही फॉम भर सकते है experience अले चाहिए experience यानि कि हम नॉर्मल स्टुएंट नहीं इसका अपलाई कर सकते है हाँ सर मुझे बताइँनगे के जो इसमें experience चाहिए वो किस तरह होना चाहिए या फिर किसी बाहर की संस्ता में काम किया हो ही या फिर नेवी की अंदर किसी department में काम किया हो अब Auss या चर्छे तरहria या तो फिर जो रिंदेट चलिगगा आपने जितनी भी recording कि वो आपने सुनी, बात्ची सुनने के बाद आपको सारा का सारा clear हो चुका हुगा, हाँ, doubt बिल्कुल मत करना, कि ये किसी और को फरजी call लगा दिया, ये वे, ऐसे बिल्कुल मत सोसना, यहां पर अगर मैं जो भी जानकारी दूँगा, बले ही वो दो दि authenticated होगी, ठीक है न, अगर आप चाहें तो देखो, ऐसा करना, आप नेवी, इसकी side है न, किसी भी side पर जाकर कि इसके official notification पर जाना, वहां पर जब आप देखेंगे, official website पर जाकर कि side में, left, right corner पर आप देखेंगे न, वहां पर ये दिखाऊ, नेवी headquarter का number लिखा होता है, व पर अपनी दोस्तों में share करें, उनको inform करें, और इस channel पर अभी तक बने रहने के लिए आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much